2013 से जो भी स्पीचिस थे 2G, 3G, CWG, दामाज जी इस पे आप स्पीच पर स्पीच देरे जा थे लेकिन ये लोग तो अभी भी लोदी गार्डन में सेयर करते नजर आते हैं कोई जेल नहीं गया जैशा है की जमानत भी बी तो है, जो जमानत पर है वो शयर कर सकते हैं, कानून रोकता नहीं है लेकिन ये भी महनना पड़े जा, कि इस देश का फसफेमिली जिसको बड़ा जाता था, चार-चार पीडी से जिन्होंने देशको राज किया है, उनको जमानत पर निकलना पड़ में यह बात अपने आप में बहुत बड़ी है और जो सैट ऑप पीपल है जो उनकी सेवा में लगे हैं वो ऐसी चीजों को दबाने में लगे रहते हैं और चीजों को भारने में लगते हैं यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है इस देश के भुत्पुर्व वित्तमंत्र उनको आज अधालत के चक्र काटने पड़ते हैं यह कुछ छोटी बात नहीं है लेकिन कोई भारतिय जनतापार्टी का बिरोधी है इसलिए उनको तकलिब हो इस पक्ष के हम नहीं है यह बेंडेटा नहीं है इस पक्ष में हम कभी नहीं है हम से कानून और प्रक्रिया में जो निकलेगा वो मोदी हो तो मोदी को भी भूगतना पड़ेगा वरना देश चल नहीं सकता है और इसलिए नहीं हमारा किसी व्यक्ति से इसमें को लेना देना है न किसी संस्ता से लेना देना है मेरिट के आधार पर डिपार्टमेंट प्रोफेशनली काम करें अधालत जो फैसला सुना है उसके आधार पर आगे बढ़ना चाहिए लेकिन देश जादा इंतजार करना नहीं चाहता है और इसलिए ऐसी चीजे लटकनी नहीं चाहिए इंतजार नहीं करना चाहता है इसलिए मोदी जी को वोट दिया ये कहते हैं लोग लेकिन पांच साल लग गए और अभी भी कुछ हो नहीं रहा ये देश को विश्वात है कि पांच साल में इतना सारा हुआ है इसलिए मोदी पर ज्यादा परोसा है